हेलो दोस्तो आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल डेके फाट साला में स्वागत है तो दोस्तो जैसे कि आपने थंबेल देख लिया होगा दोस्तो इस वीडियो में बात करने वाले आपका लेक पाल प्रक्षा के बारे में क्योंकि बहुत सारे बच्चों का सवार आ रहे थ साथ में बात करें कितने बच्चे आपके सोटरिस की जाएंगे पैट कर ड़के जाएगी एग्जाम कभ वह साथ में आपके बच्चों ने आपके फॉर्म भरे थे लेक पाल मुख्य प्रक्षा के क्योंकि आज की दिख लिया होगा है जो आपका लेग पाल का फॉर्म आये लोगों ने आपका फॉर्म भरा है और आपको यहाद हो जब पैट का आपका एक्जाम हुआ था तो लगों अठारे लाग के आसा बच्चों ने आपका पेपर दिया था पैट का अब देख दोस्तों उसमें आपके टैन पास बच्चे भी कुछ थे उसमें आपके कुछ बच् सबसे चोटी पोश्ट आपकी कोई नहीं तो इसमें इतने वह हैं और इसके बात करें आपके एक के और निकली थी जो इस लेगपाल से पहले आई थी उसमें दोस्तों 9212 वेकैंशी तिसमें आपके मात 19,577 आपके form भरे गए और दोस्तों मैंने पहरे भी बोला था आपसे 18,20,000 के आसपास इसमें form आपके भरे जाएंगे उससे ज़रे आपके नहीं भरे जाएंगे और तीशा दोस्तों आपको निकला था ITI अनुज़सक वाला यह भी आपका पैट के थुरूई है और इसमें दोस्तों आपकी बेकेंसी थी तो याई पच्छी सो चार आपकी बेकेंसी थी जिसमें आपके 29,618 आपके form मरे गए तो दोस्तों सकते हो ले कि अगर बात किया सौट लिस्टिंग की बात करते हैं दोस्तों बात करते हैं कि लेक पाल के लिए सौट लिस्टिंग कब तक की जाएगी सौट लिस्टिंग क्योंकि दोस्तों आपको याद होगा जो आपका A&M का form आया था वो लगवा आपके लेक पाल से 25 दिन पहले आया था और आपको यही पता है कि इसमें किवल आपकी 90 आप फॉर्म भरे गए हैं तो उसके बाब जो दोस्तो A&M का जो आपका सौट लिस्टिंग है वो आपकी अभी तक नहीं किया गया है यानि मार्ट से आपको खतम होने वाला है अभी तक इसकी आपकी सौट लिस्टिंग नहीं किया गया है तो दोस्तों सोच सकते हो कितना slow आपका process है यूपिटरपेसी का तो देखिए अगर बात करने हम लेकपाल की तो इसकी short listing दोस्तों अभी आपका समय लग सकता है क्यों लग सकता है से मैं क्यों बोला हूँ क्योंकि दोस्तों अगर आप यूपिटरपेसी की website पर जाओगे तो आपने दिखा हो जहां पर आपका form भरे गए थे वहाँ पर दिखा हो दोस्तों अभी तक आपका form का verification भी अभी तक आपका नहीं हो पाया है अगर form का verification लोगों नहीं किया है तो आप देखिए कहां से इतनी जल यह रोग कर देंगे याई दोस्तों अगर आपके अप्रेल के last तक हो जाए तो अभी समझना कि आपकी जो किस्मत है वह बहुत अच्छी है क्योंकि मुझे नहीं लगता कि आपके last तक भी आपकी sort listing हो पाएगी और अगर दोस्तों sort listing हो गई तो पता उसके बाद क्या होगा इसकी हो सकता है दुबारा से आपके आविदन मांगे जाएं कि जो बच्चे मुख्य प्रक्षाम बैठेंगे उनको sort list के जाएग उनके लें इसके आसपास लेंगे इससे ज्यादा आपके नहीं लेंगे ठीक है तो इसमें दोस्तों अभी आपका समय लगाए का sort listing में अब बच्चों को सवाल यह आता है कि कितने गुणा बच्चे आपके बैठेंगे तो बता चुका हूँ अगर बात करें एनम की आईटें दोस बहुत सारे यीट्यूब चैनल ऐसे हैं आपके जो नहीं बताया था कि आपको 50% पर सलक्षन हो जाएगा, 60% पर हो जाएगा और बहुत सारे चैनल तो ऐसे बोलेते कि अगर मालो सरकार चैन्ज होती है तो पैट को रद्द कर जाएगा सबी लोगों को लेक पाल में बैठने का मौकर मिल जाए लेकि दोस्तों ये बात मैंने आपको पहले बोल दी थी कि अगर सरकार चैन्ज होती है तब भी मैक्सिम्म तीन से चार लाग बच्चे आपके एक्जम बैठ पाएंगे और सरकार सेम रहती तो पंदे से लिए कि आस पास बच्चे आपके मुख्य क्योंकर पहले बता चुक्त को क्योंकर दोस्तों जो आपकी बहुत ज़्यादा आपकी हाई जाने वाली है ठीक है जैसे मैं बताया था आपको अगर आप जनर केड़ी से बिलॉंग करते हो तो आपका 92 से लेके 94 परसेंटायल के आसपास आपका होना चाहिए अगर आपका इ यहाँ पर 85 से लेकि 90 परसेंटायल के आसपास आपको कटव जा सकती है तो फीमेल की तो फीमेल की मांग शर्मान सकती है अब 85 के आसपास थोड़ा बहुत कम जा सकती है आपकी और पिर आपका स्ट आता है तो एसे की आपकी मतला 85 के बीच में और बात करें ST के तो हो सकता है इसकी आपके 80% से भी कम चले जाए क्यों क्यों देखी दोस्तों पता हो को जनसंगा जो ST की UP में बहुत कम है और साथ ही अगर दूसरे स्ट के ने अप्लाई किया हुआ ST में ST के किसी लड़का लड़की ने तो आपको पताओ को जो आपके दूसरे स्ट से अप्लाई करता है वो आपका जनरल में ही काउंट होता है ठीक है तो इसकी कट आपकी कम जा सकती है लेकि दोस्तों इसके आज पास मांग चलो मैक्समा आपका 2% का फरक पढ़ सकता है उससे तो आपका नहीं होने वाला इंगर इतने बच्चों को बलाना होता 50 suburbs को तो आप खुस सोचो जो आपका पेट हुआ तो पैट कराने का regarde डिका ने क्या मैं सब्सक्तों आपको पहले पता चका हूँँ कि दोस्तों जोMin derechos के रहीग की आपकी बीच जून यानि कि B June से पहले तो आपका एक्जाम नहीं होगा ठीक है और जहां दोस्तों मुझे रखता है जो इसका एक्जाम है वो आपका जुलाई के महिने में कंडेक्ट हो सकता है क्योंकि इससे पहले दोस्तों बहुत सारे एक्जाम है जो अकरान नहीं आपको पता हो और साथ में आपका हो गया forest guard तो दोस्तों ये total में आपका 6 एक्जाम है पूरी दोस्तों उम्मीद ये 6 एक्जाम है कम से कम आपके 5 एक्जाम जो है वो लेक पाल एक्जाम से पहले आपके conduct करा ली जाएंगे तो यानि इसके एक्जाम में अभी आपका समय लगा है जुलाई में तो फिर अगर देखा रहा है दोस्तों अभी भी आपका 5-3 महीने के समय कम से कम है अगर अभी तक आपने किताब खोल के नहीं देखिए तब भी दोस्तों इसलिए ज्यादा नहीं इसका अपनी आप इसकी त्यारी अपनी अच्छी तरह से कर सकते हो और कैसे त्यारी करने इस पर दोस्तों अलड़ी वीडियो में बना चुका हूँ कि कौन से बुक आपका पढ़नी है और साथ बता दूं कोई भी आपको पेट कोट लेने जोतनी पड़ेगी आप बुक से त्यारी कर सकते हो अच्छे से ठीक है तो दोस्तों यही आपको जानकर देने थी अगर दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगाओ तो वीडियो को लाइक करें साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो थैंक यू फो वाचिंग